नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी चैनल ख्रलक्षमी में आज मैं आपको बताने वारी हूँ कुछ वास्तू टिप्स घर पर अशुप प्रभाव डालती है ये 6 चीजे वास्तू सास्त्र, हिंदू धर्म में वास्तू सास्त्र का विशेश महत्व है मान्यता है कि वास्तू सास्त्र में बताये गए नियमों को मानने से घर में सुक समरिधी का वास होता है घर में क्या रखें क्या नहीं वास्तू सास्त के अनुसार घर में बहुत से चीजे सही नहीं होती जिससे कई तरह की समश्याएं होती है घर में असुपता बढ़ाने वाली कुछ चीजे होती है आज हम आपको वास्तु के अनुसार कुछ चीजों के बारे में बताएंगे जिन्हें समय रहते सही कर लेना चाहिए इससे घर में असुपता नहीं आती है घर के सामने पेड वास्तु सास्त के अनुसार घर के सामने कोई पेर नहीं होना चीए कहते हैं इससे आपके जीवन में उन्नती के मार्ग बंध हो जाते हैं घर का मुख्य दर्वाजा घर का मुख्य दर्वाजा अगर खराब है तो उसे तुरंत ही सही करा ले वास्तू के मुताबिक घर का मुख्य द्वार खराब होने से घर में धन हानी होती है घर के सामने कुवाँ वास्तू सास के अनुसार घर के दर्वाजे के सामने कोई कुवाँ भी नहीं होना चाहिए इससे घर में नकारत्मक उर्जा आने लगती है दिशा का रखे ध्यान घर के दक्शिन पष्चिम कोने में हमेशा भारी वस्तू रखनी चाहिए ऐसा कहा जाता है कि इससे राहू ग्रह शांत रहते हैं वास्तु सास्त के अनुसार दक्शिन पष्चिमी दिशा में ट्वाइलेट नहीं बनवाना चाहिए इस दिसा में ट्वाइलेट बनाने से घर में राहू का प्रभाव रहता है घर के बीच में खाली इस्थान घर के मध्य यानी बीच वाले इस्थान को हमेशा खाली रखना चाहिए इसलिए पहले के समय में घरों में आंगन बनाये जाते थे तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी ये जानकारी कमेंट करके जरूर बताईए और अगर आप मेरी चैनल पे नए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए धन्यवाद